भारी बारिश और तूफान को लेकर mausam vibhag ने इन बारह राज्यों में की चेतावनी जारी। अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों में इन राज्यों में होगी भीषण वर्षा और ओलावृष्टि। दोस्तों आज के ताजा मौसम समाचार की वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आप रोजाना इसी तरह मौसम का ताजा हाल पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अपने राज्य, जिले, गाँव के ताजा मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में अपने राज्य, जिले, गाँव का नाम जरूर लिखें। दोस्तों अगले चौबीस घंटों के दौरान देश के उत्तर पश्चिमी, मध्य और पूर्वी हिस्सों में बारिश की गतिविधियां कम हो जाएंगी। हालांकि पूर्वोत्तर भारत में हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ बौछारें जारी रहेंगी। एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ से तेईस मार्च की शाम तक पश्चिमी हिमालय तक पहुंच जाएगा। पंजाब, हरियाणा और उत्तरी राजस्थान के कुछ हिस्सों में हल्की सी बारिश की गतिविधियां एक बार फिर तेईस तारीख से शुरू हो सकती है और चौबीस मार्च को तीव्रता में वृद्धि होगी और दिल्ली एन सी आर को राजस्थान के साथ साथ उत्तर प्रदेश के पश्चिमी हिस्सों में भी बारिश की गतिविधियां बढ़ने लगेंगी। तटीय आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ बौछारें संभव है। पश्चिमी हिमालय में अगले चार से पाँच दिनों तक हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। ऊंचाई वाले इलाकों में हल्की बारिश से इनकार नहीं किया जा सकता। mausam vibhag ने दिल्ली एन सी आर में आसमान में बादल छाए रहने और बूंदाबांदी की भविष्यवाणी की है। mausam vibhag का पूर्वानुमान है कि मंगलवार को भी बादल छाए रहेंगे और इस दौरान बारिश हल्की रहेगी। mausam vibhag ने कहा कि चौबीस मार्च को भी अच्छी वर्षा होने का पूर्वानुमान है। mausam vibhag का कहना है कि तेईस मार्च को उत्तराखंड के कुछ जिलों में गर्जन के साथ बिजली चमकने और ओलावृष्टि भी हो सकती है। mausam vibhag ने कुछ जगहों पर बिजली गिरने से जान माल की हानि, ओलावृष्टि से वृक्षारोपण, बागबानी और खड़ी फसलों को नुकसान को देखते हुए सतर्कता बरतने की बात कही है। mausam vibhag का कहना है कि तेईस मार्च तक पर्वतीय क्षेत्रों में कहीं कहीं बहुत अधिक से हल्की बरसात हो सकती है। वहीं गुजरात में बारिश को लेकर मौसम निदेशक मनोरमा मोहांती ने कहा है कि गुजरात में अगले तीन से चार दिनों तक बारिश की संभावना है। आज हल्की बारिश होगी। अहमदाबाद और गांधीनगर में भी बारिश की संभावना है। इसके अलावा चौबीस मार्च को बारिश कम होने की संभावना है। अगले चार दिन तक लू चलने की कोई संभावना नहीं है। I am D ने एक बयान में कहा है कि पश्चिमी हिमालय क्षेत्र, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में गरज, बिजली, तेज हवाओं के साथ छिटपुट से लेकर व्यापक रूप से हल्की मध्यम बारिश होने की संभावना है। इसके बाद तेईस मार्च से इस क्षेत्र में बारिश और गरज के साथ बारिश का एक नया दौर शुरू होने की संभावना है। वहीं पिछले चौबीस घंटों के दौरान हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में हल्की से मध्यम बारिश और हिमपात हुआ और जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्सों में बारिश हुई। पंजाब, हरियाणा, उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश, असम और सिक्किम के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश और गरज के साथ बारिश हुई। दिल्ली, पूर्वोत्तर भारत, बिहार के कुछ हिस्सों, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, पूर्व और उत्तर मध्य प्रदेश, पूर्वी राजस्थान, गुजरात के कुछ हिस्सों, तमिलनाडु और उत्तरी कोंकण में हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ बारिश हुई। सौराष्ट्र, कच्छ, आंतरिक उड़ीसा और केरल में हल्की बारिश हुई। तो दोस्तों आज के मौसम समाचार की वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम मौसम समाचार अपने मोबाइल पर फ्री में पाने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आप सभी का धन्यवाद।